नमस्ते बच्चों, Hindi कक्षा में आपका स्वागत है। ग्रेड दो। प्यारे छात्रों, नमस्ते। आज के पाठ का शीर्षक है फल वाला। आज के पाठ के उद्देश्य इस प्रकार है। आपको फल वाले से अवगत कराना। दूसरा, अंग से बनने वाले शब्द बताना। चलिए आज की कक्षा को आरंभ करते हैं। छात्रों, पहचानिए तो यह कौन है? फल वाला। फल वाला कहाँ है? फल वाला बाजार में है। बताइए तो फल वाला क्या बेचता है? फल वाला फल बेचता है। फल वाला सेब बेचता है। फल वाला आम बेचता है। फल वाला केला बेचता है। फल वाला शरीफा बेचता है। चलिए पुस्तक खोलिए, पाठ है फल वाला। फिर से इन वाक्यों को पढ़ेंगे। यह फल वाला है। फल वाला बाजार में है। वह फल बेचता है। चित्र में देखिए, चित्र में फल वाला है। वह कहाँ है? वह बाजार में है। वह क्या बेचता है? वह फल बेचता है।
चलिए अब हम कक्षा को आगे बढ़ाएँगे। अगला वाक्य पढ़ें। अंजू अंगूर खरीदती है। चित्र में देखिए, अंजू है, वह क्या खरीदती है? अंगूर। पूरे वाक्य में बोलेंगे तो अंजू अंगूर खरीदती है। अगला वाक्य देखिए, राज सेब खरीदता है। राज क्या खरीदता है? सेब। देखिए उसके हाथ में क्या है? हाँ, सेब। तो बोलेंगे राज सेब खरीदता है। अब अगला वाक्य देखिए, यश शरीफा खरीदता है। यश क्या खरीदता है? शरीफा। यश के हाथ में क्या है? शरीफा। बोलिए, यश शरीफा खरीदता है। आइए फिर से इन तीनों वाक्यों को पढ़ें। अंजू अंगूर खरीदती है। राज सेब खरीदता है। यश शरीफा खरीदता है। यहाँ पर देखिए, अंजू लड़की है, इसीलिए क्रिया ती है से समाप्त होती है। राज लड़का है, इसीलिए क्रिया ता है से समाप्त होती है। और यश भी लड़का है, इसीलिए क्रिया ता है से समाप्त होती है। चलिए छात्रों, अब हम अक्षरी करेंगे।
इस फल का नाम बोलिए। हाँ, अंगूर। अक्षरी कीजिए। अंग, ग, उ, गु, र बनता है अंगूर। अंगूर क्या है? अंगूर एक फल है। अब इस चित्र में क्या है? शरीफा। अक्षरी कीजिए। श, र, ई, री, फ, आ, फा बनता है शरीफा। शरीफा क्या है? शरीफा एक फल है। आओ सीखें अंग से बनने वाले शब्द। अंग से अंगूर। अंगूर क्या है? अंगूर एक फल है। अंग से शरीर के अंग। अंग से अंगूठा। आप भी अपना अंगूठा दिखाइए तो। अंग से अंगूठी। छात्रों, आज की कक्षा में हमने क्या सीखा? हाँ, हमने अंग से बने शब्दों को सीखा। चलिए एक बार फिर से अंग से बने शब्दों को पढ़ें। अंग से अंगूर, अंग से अंग, अंग से अंगूठा, अंग से अंगूठी। चलिए अब इन शब्दों को अपनी कॉपी में लिखिए।
छात्रों, आज हमने क्या सीखा? आज हमने कुछ फलों के नाम सीखे और अंग से बनने वाले शब्द भी सीखे, जैसे अंगूर, अंगूठा, अंगूठी, अंदर आदि। चलिए अब हम अभ्यास कार्य करेंगे। आप तैयार हैं? पहला कार्य है चित्रों को शब्दों से मिलाइए। चलिए पहले हम चित्रों को देखेंगे। यह क्या है? अंगूर। यह क्या है? अंगूठी। यह कौन है? अंजू। यह क्या है? अंडा। अब यह क्या है? अंगूठा। चलिए अब हम शब्दों को पढ़ेंगे। अंजू, अंगूर, अंगूठा, अंगूठी, अंडा। मैं आपको कुछ समय दे रही हूँ। चित्रों को शब्दों से मिलाइए, फिर हम साथ मिलकर सुधारेंगे। हो गया बच्चों, चलिए अब हम कार्य को सुधारेंगे। पहला चित्र क्या है?
अंगूर।
चलिए अब हम अंगूर को उसके शब्द से मिलाएंगे। बोलिए,
अंगूर।
यह अंगूर है।
चलिए अब हम दूसरे चित्र को देखेंगे। बोलिए दूसरे चित्र में क्या है?
अंगूठी।
अब हम चित्र को उसके शब्द से मिलाएँगे। अंग से अंगूठी। अब हम तीसरे चित्र को देखेंगे। इस लड़की का नाम क्या है?
अंजू।
बहुत अच्छा, चलिए अंजू को मिलाते हैं। अंग से अंजू। अब चलिए अगला चित्र देखेंगे। देखिए चित्र में क्या है?
अंडा।
अंडा। चलिए अब हम चित्र को शब्द से मिलाएँगे। बोलिए अंग से अंडा।
अंग से अंडा।
बहुत अच्छा। चलिए अब हम अंतिम चित्र को देखेंगे। चित्र में क्या है?
अंगूठा।
अंगूठा शब्द को मिलाइए। बोलिए अंग से अंगूठा।
अंग से अंगूठा।
बहुत अच्छा, आप लोगों ने अच्छी तरह से इस कार्य को पूरा कर लिया है। चलिए फिर एक बार शब्दों को पढ़ेंगे। अंजू, अंगूर, अंगूठा, अंगूठी, अंडा। अब हम अभ्यास कार्य दो करेंगे। पुस्तक लीजिए। छात्रों, पुस्तक खोलिए, पृष्ठ उनचास, पेज फोर्टी नाइन। पाठ है फल वाला। नंबर एक, अंग घेरो। आज हम केवल अंग को घेरेंगे। चलिए जल्दी जल्दी इस कार्य को पूरा कीजिए। मैं आपको कुछ समय दे रही हूँ।
हो गया बच्चों, चलिए साथ मिलकर सुधारें। पहले लाइन में अंग को घेरिए, अब दूसरे लाइन में, तीसरे लाइन में और अंतिम लाइन में। हो गया बच्चों, बहुत अच्छा। चलिए अब हम अभ्यास कार्य तीन देखेंगे। पुस्तक खोलिए, पृष्ठ पचास, नंबर तीन, पूरा करो। यहाँ पर कुछ अक्षर दिए गए हैं, चलिए देखें। बोलिए श, ई, छ, घ, अंग, र ए रे। अब चलिए चित्रों को देखें। यहाँ पर घर है। अब इसे देखिए, यहाँ पर इमली है। इसे तो आप पहचानते हैं, अंगूर, शरीफा, करेला, छतरी। आपको इन अक्षरों को शब्दों में पूरा करना है। चलिए मैं आपको कुछ समय दे रही हूँ।
चलिए साथ मिलकर पूरा करते हैं। इस फल को पहचानिए तो यह इमली है। इमली किस अक्षर से शुरू होता है? ई से। चलिए लिखिए ई। ई से इमली। अब इस फल को पहचानिए। यह अंगूर है। अंगूर किस अक्षर से शुरू होता है? अंग से। चलिए लिखिए अंग। अंग से अंगूर। अब इस फल को पहचानिए। शरीफा। शरीफा शब्द किस अक्षर से शुरू होता है? श से। लिखिए श से शरीफा। अब यहाँ कौन सी सब्जी है? करेला। करेला शब्द को लिखने के लिए क के बाद क्या जोड़ेंगे? र ए। तो लिखिए र ए। करेला। करेला क्या है? करेला एक सब्जी है। अगला चित्र देखिए। छतरी। छतरी शब्द लिखने के लिए पहले हम क्या जोड़ेंगे? छ। लिखिए छ। छ से छतरी। अब इस अंतिम चित्र को देखिए। घर। बोलिए यहाँ पर क्या जोड़ेंगे? घ। घ से घर। आइए फिर से शब्दों को देखें। इमली, अंगूर, शरीफा, करेला, छतरी, घर। आज की सीख। हमें प्रतिदिन दो या तीन फल खाना चाहिए। फल हमारे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है।
आज की कक्षा यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद। धन्यवाद। फिर मिलेंगे।